इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Poco X3 mobile को Reset कर सकते हो। यदि आप नहीं जानते हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे सभी यूट्यूब वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो कैसे गाइस आप अपने Poco x3 के मोबाइल को Reset कर सकते हो? तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ कारण आपको बताता हूँ कि क्यों आप अपने मोबाइल को Reset करना चाहते हो। दोस्तों, यदि आप अपने मोबाइल को किसी को बेचना चाहते हो और आप चाहते हो कि आपके मोबाइल में कोई भी डाटा ना रहे, आपका मोबाइल पहले जैसा हो जाए, पहला पहले जैसा आप ख़रीद के लाए थे उस तरह का हो जाए और आप अपने मोबाइल को बेच सको, तो आप अपने मोबाइल को Reset कैसे कर सकते हो? तो यह हो गया आपका पहला कारण। और दूसरा कारण, यदि आपका मोबाइल हैंग कर रहा है, लैग कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है आपके मोबाइल में और आप आपको लग रहा है कि Reset करने से ठीक हो जाएगा, तो कैसे आप Reset कर सकते हो? तो चलिए गाइज़, मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल को Reset कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले गाइज़ आपको सेटिंग का जो एप्लीकेशन है आपको उसे ओपन करना है। Poco x3 mobile के सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा अबाउट फ़ोन का ऑप्शन। आपको अबाउट फ़ोन के ऊपर सिंपली से क्लिक करना है। अबाउट फ़ोन के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज़ आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर किस तरह से मोबाइल को Reset करना है। तो गाइज़ आपको थोड़ा सा नीचे आना है और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा फैक्ट्री Reset का ऑप्शन। तो आपको फैक्ट्री Reset के ऊपर क्लिक करना है। फैक्ट्री Reset के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेगा ऊपर में, जैसे कि accounts, contacts, photos and videos, apps, backups, other items on this device. तो ये कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ऊपर में। तो इसका मतलब क्या है गाइज? तो इसका मतलब है आपके मोबाइल में ये अकाउंट्स है सबसे पहले। तो आपके मोबाइल में जो कुछ भी अकाउंट्स है वह आपके मोबाइल से डिलीट होने वाला है, आपके मोबाइल से हटने वाला है, आपके मोबाइल से इरेज हो जाएगा यदि आप अपने मोबाइल को Reset करते हो। उसके नीचे गाइज आपको देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन। तो आपके मोबाइल में जो कुछ भी नंबर है, फ़ोन नंबर है, वह सब कुछ आपके मोबाइल से इरेज हो जाएगा। उसके बाद उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा फ़ोटोज़ एंड वीडियोस। तो आपके मोबाइल में जो कुछ भी फ़ोटो है, जो कुछ भी वीडियो है, Reset करने के बाद वह आपके मोबाइल से डिलीट हो जाएगा, आपके मोबाइल से इरेज हो जाएगा। उसके नीचे गाइज आपको देखने को मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन। तो आपके मोबाइल में जो कुछ भी ऐप्स है वह आपके मोबाइल से हट जाएगा, आपके मोबाइल से वह डिलीट हो जाएगा। उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा बैकअप्स, तो आप जो भी बैकअप लिए हो वह भी आपके मोबाइल से डिलीट होने वाला है, वह भी आपके मोबाइल से हटने वाला है। उसके नीचे गाइज आपको देखने को मिलेगा other items on this device, तो आपके मोबाइल में जो कुछ भी अदर आइटम्स है, जो कुछ भी चीज़ है आपके मोबाइल में, वह सब कुछ गाइज इरेज करने के बाद, मोबाइल को Reset करने के बाद सब कुछ आपके मोबाइल से हट जाएगा। बिल्कुल आपका मोबाइल पहले जैसा हो जाएगा। पहले आप जैसे खरीद के लाए थे आप, आप अपने मोबाइल को, वैसा आपका मोबाइल हो जाएगा। तो आपके मोबाइल में कोई भी इम्पोर्टेंट चीज़ है तो आपको उसे क्या करना है, आपको उसे अपने जीमेल आईडी में बैकअप ले लेना है। यदि कोई इम्पोर्टेंट फ़ोटो एंड वीडियो है तो आपको उसे बैकअप कैसे लेना है, आपको उसे बैकअप लेना है अपने गूगल ड्राइव में। आप वहाँ से बैकअप ले ले सकते हो और उसमें जो जीमेल आईडी है उसको, उसका आपको पासवर्ड और जीमेल आईडी आपको याद रखना है। जीमेल आईडी को आपको दोबारा से लॉगिन करना है अपने मोबाइल में और आपका जो डेटा है उस, उसे आप दोबारा से पा सकते हो। तो गाइस चलिए मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप अभी अपने मोबाइल को Reset कर सकते हो। तो गाइस आपको नीचे देखने को मिलेगा इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका लॉक स्क्रीन का जो पासवर्ड है आपको उसे डालना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इंटर पासवर्ड का ऑप्शन। तो गाइस यदि आप अपने मोबाइल में, आप अपने Poco x3 के मोबाइल में यदि एम आई का अकाउंट क्रिएट किए हो तो आपको यहाँ पर आपका एम आई अकाउंट का पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। तो उसके बाद और कुछ प्रोसेस के बाद आप अपने मोबाइल को Reset कर सकते हो। यदि पासवर्ड को भूल चुके हो तो गाइज आपको नीचे देखने को मिलेगा फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन, आपको फॉरगॉट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। तो सबसे पहले इंटरनेट को ऑन करना है, उसके बाद आपको फॉरगॉट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद पासवर्ड को आप चेंज कर सकते हो, पासवर्ड को आप Reset कर सकते हो। उसके बाद अपने, आप अपने मोबाइल को Reset कर सकते हो। तो यदि आप पासवर्ड को भूल चुके हो तो आपको फॉरगॉट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। यदि आप, आपका पासवर्ड याद है तो पासवर्ड को आपको डालना है। उसके बाद आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज आपके मोबाइल में कुछ और भी प्रोसेस हो सकता है तो आपको उसे फॉलो करना है। आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को करना है और आप अपने मोबाइल को मोबाइल को Reset कर सकते हो। तो गाइज मैं अभी Reset नहीं करने वाला हूं क्योंकि मेरा ये वीडियो इसी मोबाइल से रिकॉर्ड हो रहा है, तो मैं Reset नहीं, नहीं कर सकता। आप Reset करना चाहते हो तो आप इस प्रकार से Reset कर सकते हो। मैंने आपको बता दिया। आशा करता हूँ गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना जो Poco x3 mobile को Reset करना चाहता है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ।